वहीं गाइस सोगाइस कई भाईयों का डाउट है कि क्या फ्रीफार सच में हमारे इंडिया में बैन हो गया सो फुल लीटल मिलने वाला है सब्सक्राइब कर दिया है जो उन्हें लगता है कि वह चाइनीज मतलब एपस है जो बहुत सारे बैन हुए है उनका कॉपी है तो यहां दे सकते हो जो न्यूज एटी का रिपोर्ट है वहाँ दे सकते हो गोवर्मेंट है फिप्टीन मोज चाहिनीज स्मार्टफून एपस गर मतलब जो पचास एप ने बैन हुए है वह मतलब उनमें भी हमारा फ्रीफार बैन हो सकता है आगे दे सकते हो दो गोवर्मेंट है रिपोर्टली बैंड फिप्टीन मोर स्मार्टफून एपस इन इंडिया देट भी चाइनीज ओरिगन एट इस फॉस्ट लोट एपस डेट तो है बीन बैंड वाइद गोवर्मेंट इन तूजन ट्वेंटी टू अफ्टर टोटल अफ इनके कहना है कि मतलब जो पहले टिक टॉक था वैसे कई एप जैसे आप जानते हो कि सौट वीडियो वाला एप कई चाइनीज एप था उन्हीं को कॉपी करके दुबारा मतलब ज लेकिन आप दे सकते हूं नियुज एटी को लगता है कि हमारा फ्रीफार भी उन्हें शामिल हो सकता है और यह कंफॉर्म नहीं है तो मैं बताता हुए यह यूजर क्यों नहीं चला है क्योंकि यहां पर यह पर पबजी को लाइब हुआ है और दोनों में पार्टनर्सिप है गवरानिक कोई बात नहीं है यहां पर हमारा फ्रीफार भी अफिसली कंफॉम ने हुए कि बैन हुआ कि नहीं तो ऐसे पलपली की कवर जाने के लिए फ्रीफार की पलपली के खवर जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है